हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में दोस्तों हम पढ़ेंगे भूगोल के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। जैसा कि दोस्तों आगामी बिहार शिक्षक भर्ती में पूछे जाने की पूरी उम्मीद है। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं यहाँ पे पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है दोस्तों, सूर्य में हाइड्रोजन एवं हीलियम का लगभग अनुपात कितना होता है? तो दोस्तों सूर्य में हाइड्रोजन एवं हीलियम का जो लगभग अनुपात होता है वो तीन अनुपात एक होता है। अगला प्रश्न देखेंगे, वह तारामंडल निम्न है जिसका नाम हंटर है। तो दोस्तों ओरियन तारामंडल का नाम क्या होता है? हंटर भी होता है। ओरियन तारामंडल का नाम हंटर होता है। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्न में से कौन सा तारा डॉग स्टार के नाम से भी जाना जाता है? तो दोस्तों सीरियस को डॉग स्टार के नाम से भी जानते हैं। अगला प्रश्न है, सूर्य की किरणों को पृथ्वी तक पहुंचने में लगभग कितना समय लगता है? दोस्तों सूर्य की किरणों को पृथ्वी तक पहुंचने में लगभग 500 सेकंड लगता है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, पृथ्वी से तारों की दूरी को किस इकाई में मापा जाता है? पृथ्वी से तारों की दूरी को प्रकाश वर्ष इकाई में मापा जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, एक खगोलीय एकक डैश के बीच का औसत अंतर होता है। तो दोस्तों एक खगोलीय एकक जो होता है वो पृथ्वी और सूर्य के बीच का औसत अंतर होता है। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह नहीं है? इनमें से दोस्तों सूर्य जो है ग्रह नहीं है, सूर्य जो है एक प्रकार का तारा है। अगला प्रश्न देखेंगे, सबसे चमकीला ग्रह कौन सा होता है? शुक्र जो है दोस्तों सबसे चमकीला ग्रह होता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर नौवां है, ग्रह सूर्य निम्न अनुसार घूर्णन करता है। तो दोस्तों जो शुक्र ग्रह है वो पूर्व से पश्चिम की ओर घूर्णन करता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर दसवां है, निम्न में से कौन सा ग्रह आंतरिक ग्रहों की श्रेणी में नहीं आता है? तो दोस्तों आंतरिक ग्रहों की श्रेणी में वरुण ग्रह जो है नहीं आता है। प्रश्न नंबर ग्यारह है, वरुण ग्रह का वायुमंडल समान है किसके समान होता है? दोस्तों यूरेनियस के समान होता है। अगला प्रश्न देखें दोस्तों, प्रश्न नंबर यहाँ पे हम बारह देखेंगे। प्रश्न नंबर बारह है दोस्तों, प्रश्न नंबर बारह ये कहता है, पृथ्वी की आयु का अंदाजा लगाया जा सकता है किसकी सहायता से? तो दोस्तों पृथ्वी की आयु का अंदाजा यूरेनियम डेटिंग से लगाया जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर तेरह है, पृथ्वी के दोनों ओर कौन से ग्रह जो है विद्यमान है? तो दोस्तों पृथ्वी के दोनों ओर मंगल और शुक्र ग्रह जो है विद्यमान है। अगला प्रश्न देखेंगे, पृथ्वी के घूर्णन गति किलोमीटर प्रति घंटा में कितनी है? पृथ्वी के घूर्णन गति जो होता है एक हज़ार छह सौ सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा है। प्रश्न नंबर पंद्रह है दोस्तों, दिन रात किसके कारण होता है? तो दोस्तों दिन रात जो है वो पृथ्वी के घूर्णन गति के कारण होता है। प्रश्न नंबर सोलह देखेंगे दोस्तों, पृथ्वी का अक्ष झुका नहीं होता तो सूर्य की किरणें केवल लंबवत पड़ती किस पर पड़ती दोस्तों? भूमध्य रेखा पर। प्रश्न नंबर सत्रह है, चंद्र ग्रहण होने का क्या कारण है? तो दोस्तों चंद्र ग्रहण होने का यह कारण है कि सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर अठारह है, वर्तमान में परिचालित भारतीय उपग्रहों में से कौन सा नहीं है? बृहस्पति जो है कक्षा उपग्रह नहीं है। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रश्न नंबर उन्नीस है, निम्नलिखित में से किस खगोलीय पिंड को उल्का के रूप में भी जाना जाता है? तो दोस्तों उल्का पिंड को जो है उल्का के रूप में भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर बीस है, ज्वार भाटा की उत्पत्ति का प्रमुख कारण क्या है? तो दोस्तों ज्वार भाटा की उत्पत्ति का प्रमुख कारण चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण होता है। प्रश्न नंबर इक्कीस है दोस्तों, जीएमटी एवं आईएसटी के मध्य कितना अंतर होता है? तो दोस्तों साढ़े पाँच घंटे का अंतर होता है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन हम देख लेते हैं, ऑप्शन में दोस्तों पाँच सही एक बटा दो का अंतर होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर बाईस है, निम्न में से कौन सा एक बृहत वृत्त है? तो दोस्तों भूमध्य रेखा जो है एक बृहत वृत्त है। प्रश्न नंबर तेईस है, पृथ्वी पर सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया महाद्वीप है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अबिसीनिया निम्न में से किसका पूर्व नाम है? तो दोस्तों इथियोपिया, इथियोपिया का पुराना नाम क्या था? अबिसीनिया था। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर पच्चीस है, निम्न में से किस देश को यूरोप के कॉकपिट के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों बेल्जियम को यूरोप के कॉकपिट के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, विभाजन के समय जिस सीमा आयोग ने भारत और पाकिस्तान की सीमा का निर्धारण किया था उसके अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा सर सिरिल रेडक्लिफ थे। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर सत्ताईस है, गोबी, कालाहारी, आटाकामा, सहारा ये सब क्या हैं? ये सब दोस्तों मरुस्थल हैं। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर अट्ठाईस है, विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी होती है? तो दोस्तों विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला एंडीज पर्वत श्रृंखला है। प्रश्न नंबर उनतीस है, तोरा बोरा की पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है? तोरा बोरा की पहाड़ियाँ अफगानिस्तान में स्थित हैं। प्रश्न नंबर तीस है दोस्तों, सवाना घास का मैदान कहाँ स्थित है? सवाना घास का मैदान अफ्रीका में स्थित है। प्रश्न नंबर इकतीस है दोस्तों, जीवाश्म किस प्रकार के शैल में पाई जाती है? तो दोस्तों जीवाश्म जो होते हैं वो परतदार शैल में पाई जाती हैं। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, प्रश्न नंबर यहाँ पे बत्तीस है। बत्तीस प्रश्न ये कहता है दोस्तों, उच्च तापमान और वाष्पीकरण के कारण किस प्रकार की मिट्टी विकसित होती है? शुष्क मिट्टी विकसित होती है। प्रश्न नंबर तैंतीस है, भारतीय मृदा में कमी किसकी है? तो दोस्तों भारतीय मृदा में नाइट्रोजन की कमी है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम जो है भारत के बाहर है? ब्रह्मपुत्र का जो है दोस्तों उद्गम वो बाहर के, भारत के बाहर का है। अगला प्रश्न है, वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होती है? दोस्तों वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा लगभग 21% होती है। प्रश्न नंबर छत्तीस है, वायुमंडल में कौन सी गैस सबसे ज़्यादा पाई जाती है? तो दोस्तों वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस सबसे ज़्यादा पाई जाती है। अगला प्रश्न है, मानसून क्या है? मानसून दोस्तों ऋतुपरक पवन है। प्रश्न नंबर अड़तीस है, कौन सी हवा वर्ष में दो बार अपनी दिशा जो है परिवर्तित करती है? मानसून हवा इसका सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न नंबर उनतालीस है दोस्तों, वायुमंडल का कौन सा भाग जो है वो पृथ्वी से संबद्ध रखता है? तो दोस्तों क्षोभ मंडल जो है वो पृथ्वी से संबद्ध है। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रश्न नंबर चालीस है, वातावरण की वह परत जो रेडियो तरंग को धरती पर परावर्त करती है वो कौन सी तरह परत होती है दोस्तों? आइनोस्फीयर होती है। प्रश्न नंबर इकतालीस है, निम्नलिखित में से उष्णकटिबंध क्षेत्र कौन सा है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा कर्क रेखा से मकर रेखा के मध्य। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर बयालीस है, निम्नलिखित में से कौन संघनन नहीं है? तो दोस्तों इसमें चार ऑप्शन दिया है, ओस, कोहरा, पाला और धुआं। जैसे कि दोस्तों ओस में जो है लिक्विड पाया जाता है, कोहरा भी लिक्विड है और पाला भी लिक्विड है, धुआं जो है लिक्विड नहीं है, यही जो है संघनन नहीं है। प्रश्न नंबर तिरालीस है दोस्तों, वर्षा, बर्फ और ओलों के रूप में पानी के गिरने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? संघनन कहलाती है। प्रश्न नंबर चौवालीस है, करका में होता है, करका में क्या होता है दोस्तों? बर्फ के जत्थे संकेंद्रित परत सहित होते हैं। अगला प्रश्न है, हिमपात होता है जब, हिमपात कब होता है दोस्तों? जब वायु का औसांक हिमांक से नीचे होता है। प्रश्न नंबर छियालीस है दोस्तों, वर्षा में कमी किसके कारण होता है? वर्षा में कमी जो है ग्लोबल वार्मिंग के कारण होता है। प्रश्न नंबर सैंतालीस है दोस्तों, स्लिंग साइक्रोमीटर से क्या मापा जाता है? स्लिंग साइक्रोमीटर से आर्द्रता मापी जाती है। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर अड़तालीस, पवन के वेग का संनियामक क्या होता है? तो दोस्तों पवन के वेग का संनियामक दाब प्रवणता होता है। प्रश्न नंबर उनचास है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों ऑप्शन सी जो है वो सही है, विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर तापमान जो होता है वो घटता है। प्रश्न नंबर पचास है दोस्तों, चक्रवात क्या है? चक्रवात क्या होता है? उत्तरी गोलार्ध में अल्प दाब तंत्र के साथ वामावर्त पवन जो है वो चक्रवात कहलाती हैं। प्रश्न नंबर दोस्तों इक्यावन देखेंगे, रिएक्टर पैमाने का उपयोग निम्न में से किसके मापन हेतु किया जाता है? तो दोस्तों रिएक्टर पैमाने का उपयोग जो है भूकंप की तीव्रता मापने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, प्रश्न नंबर यहाँ पे बावन है, बावन दोस्तों देख लेते हैं यहाँ पे, सामान्यतः सुनामी लहरें डैश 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 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से गमन करती हैं। तो दोस्तों सामान्यतः सुनामी जो लहरें होती हैं वो 600 से 800 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से गमन करती हैं। प्रश्न नंबर तिरपन है, निम्न में से किस फसल को प्रति हेक्टेयर अधिकतम जल की आवश्यकता होती है? तो दोस्तों गन्ना को जो है अधिकतम जल की आवश्यकता होती है। प्रश्न नंबर चौवन है, इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है दोस्तों? फिलीपींस में स्थित है। प्रश्न नंबर पचपन है, एक धान्य कृषि डैश का एक विशिष्ट लक्षण है। तो दोस्तों एक धान्य कृषि जो है वो वाणिज्य अनाज खेती का एक विशिष्ट लक्षण है। प्रश्न नंबर छप्पन है, किस फसल की खेती के लिए जल क्रांति किया जाता है? तो दोस्तों चावल की खेती के लिए जो है जल क्रांति किया जाता है। प्रश्न नंबर सत्तावन है, अलग अलग किस्म की फसल को उसी जमीन में बारी बारी से उगाना तकनीकी रूप से क्या कहलाता है? फसल चक्र कहलाता है। प्रश्न नंबर अट्ठावन है दोस्तों, विश्व के किस राष्ट्र को शक्करदान कहा जाता है? तो दोस्तों क्यूबा को जो है शक्करदान कहा जाता है। प्रश्न नंबर 59 है, खट्टे फलों के लिए कौन सा प्रसिद्ध, कौन सा प्रदेश दोस्तों सुप्रसिद्ध है? तो दोस्तों खट्टे फलों के लिए भूमध्य सागरीय क्षेत्र जो है सुप्रसिद्ध है। प्रश्न नंबर 60 है, पृथ्वी की सतह का तीन चौथाई भाग जल द्वारा जो है अधिकृत है। पृथ्वी की सतह का तीन चौथाई भाग क्या है दोस्तों? जल द्वारा अधिकृत है। प्रश्न नंबर 61 है, तीन ओर से सागरों से घिरे हुए भूभाग को क्या कहते हैं? प्रायद्वीप कहा जाता है। प्रश्न नंबर 62 है दोस्तों, प्रसिद्ध जावा ट्रेंच नामक सबसे गहरा स्थल किस महासागर में स्थित है? हिंद महासागर में स्थित है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, प्रश्न नंबर यहाँ पे 63 है, अफ्रीका यूरोप से पृथक होता है। अफ्रीका जो है यूरोप से पृथक होता है भूमध्य सागर से। प्रश्न नंबर 64 है, भारत और श्रीलंका अलग होते हैं पाक जलडमरू मध्य से। भारत और श्रीलंका अलग होते हैं दोस्तों किससे? पाक जल डमरू मध्य से। प्रश्न नंबर 65 है, कौन से दो देशों को पाक स्ट्रेट जोड़ती है? तो दोस्तों भारत और श्रीलंका को जो है पाक स्ट्रेट जोड़ती है। प्रश्न नंबर 66 है, स्वेज नहर किससे जोड़ती है? स्वेज नहर दोस्तों लाल सागर और भूमध्य सागर से जोड़ती है। प्रश्न नंबर दोस्तों यहाँ पे 67 देखेंगे। प्रश्न नंबर 67 है दोस्तों, पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? पनामा नहर जो है दोस्तों वो प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। प्रश्न नंबर 68 है, शीत ऋतु में पेड़ अपने पत्ते गिरा देने का कारण क्या होते हैं? दोस्तों शीत ऋतु में पेड़ अपने पत्ते गिरा देने का कारण है जल संचय। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर 69 है, किस वृक्ष के पत्तों से बीड़ी बनाई जाती है? तो दोस्तों तेंदु वृक्ष के पत्तों से बीड़ी बनाई जाती है। इग्लू क्या है दोस्तों? इग्लू दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हर एक एग्जाम में पूछा ही जाता है। तो दोस्तों इग्लू क्या है? इग्लू जो है दोस्तों बर्फ से बना हुआ एक घर होता है। देख लेते हैं दोस्तों यहाँ पे, इग्लू जो है दोस्तों गुंबज के आकार का एक घर या झोपड़ी जो कठोर बर्फ की सिल्ली से बनाया जाता है, जिसमें एस्किमो जो, जो है जनजाति रहती है। प्रश्न नंबर 71 है दोस्तों, 21वीं सदी का सिल्क रूट किसको कहा जाता है? तो दोस्तों 21वीं सदी का सिल्क रूट जो है ईरान और मध्य एशिया के बीच की रेल कड़ी को कहा जाता है। प्रश्न नंबर 72 है, निम्न में से कौन सा जापानी संगठन पेपर हवाई जहाज निर्मित करता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा जापान ऑरिगेमी एरोप्लेन एसोसिएशन। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।